आज हम आपको एक दर्द भरी कहानी सुनाएंगे पचपन वर्षीय Maan Singh की, जो बटोत के पास चकवा गांव के रहने वाले हैं। ये पहाड़ी जिला रामबन में पड़ता है और प्रसिद्ध टूरिस्ट रिसोर्ट पत्नी टॉप के पास में है। घने जंगलों और ऊंचे पहाड़ों से घिरा चकवा गांव है। इसके पास में झनझनाते झरने बहते हैं। Maan Singh की दो बेटियां हैं, उनमें से एक का ससुराल डोडा जिला में अस्सर के पास में है। इस बेटी के ससुराल में किसी का देहांत हो गया था, तो Maan Singh पांच और लोगों के साथ बेटी के ससुराल में अफसोस करने गए हुए थे। बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस की बात है, जब वो वापस आ रहे थे अपने घर में, तो शिवगढ़ पहुंचते ही पांच लोग अलग हो गए और Maan Singh अलग अपने डेरे की तरफ निकल पड़े। अपने भाई Maan Singh के लिए भावुक होते हुए राजेंद्र सिंह ने बताया,
पांच लोग वहाँ से इकट्ठे आए और शिवगढ़ धार तालाब के पास आए। वहाँ से पांच लोग ये इकट्ठे थे, वहाँ तक बातें करते करते आए और वहाँ से वो अपने उधारी के लिए जा रहे थे। अकेले वहाँ से अकेले हो गए और चार लोग नीचे आ गए घर के लिए। शाम को साढ़े सात बजे फ़ोन कर रहे हैं उधारी से, बोलते हैं कि वो यहाँ नहीं आए, घर आए हैं क्या? हमने बोला नहीं आए घर। बोलते कहाँ गए होंगे, तो फिर उसका पता नहीं चला सर। फिर दूसरे दिन हम लोग बहुत ऊपर गए देखने के लिए, तीस चालीस लोग, तेरह तारीख, तेरह अगस्त, तो वहाँ गए सर देखने के लिए, तो ढूंढे वो नहीं मिले कहीं भी।
तो आपने सुना कि Maan Singh अपने ग्रुप से अलग होने के बाद अपने घर नहीं पहुंचे, जबकि उनका डेरा जिस जगह से अलग हुए थे महज दो ढाई किलोमीटर ही था। हम सब जानते हैं कि पहाड़ों पर रहने वाले लोगों के लिए दो ढाई किलोमीटर चलना कोई खास बात नहीं होती। डेरे में सिर्फ उनकी पत्नी थी और कुछ माल मवेशी जो उन्होंने रखे थे। Maan Singh जी की पत्नी काया देवी और परिवार वाले परेशान होकर Maan Singh को ढूंढने निकल पड़े। तेरह अगस्त दो हज़ार चौबीस को Maan Singh का कोई पता नहीं चला और चौदह अगस्त दो हज़ार चौबीस को वो सूचना मिली जिसने परिवार को हिला दिया।
और तीसरे दिन उनका पता चल रहा है कि वो मिलिटेंट का सामान जहाँ अनकाउंटर हुआ वहाँ उनकी कुल्हाड़ी जो थी वो वहाँ उनके सामान के पास मिली। और सर उसके बाद तो हम यही सोच रहे थे कि मिलिटेंट नहीं पकड़े होंगे, किडनैप उन्होंने किए होंगे, तो हम पता तो क्लियर हम अभी तक नहीं है कुछ।
तो ये मालूम पड़ा कि तेरह अगस्त दो हज़ार चौबीस को यहाँ शिवगढ़ के पास सेना और आतंकवादियों की एक मुठभेड़ हुई थी, जिसमें एक आतंकवादी मारा गया था। तो राजेंद्र सिंह का कहना था कि मारे गए आतंकवादी के पास से जो सामान बरामद हुआ था उसमें Maan Singh की कुल्हाड़ी भी थी। ये कुल्हाड़ी Maan Singh हमेशा अपने साथ रखते थे। तो परिवार ने ये समझा कि बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस को जब Maan Singh लापता हो गए थे तो आतंकवादियों ने उन्हें किडनैप कर लिया होगा। पर यहां प्रश्न ये उठा कि Maan Singh कहां है।
और उसके बाद हमारे साथ पुलिस भी गई, आर्मी भी गई, उन्होंने बहुत मदद की ऊपर ढूँढने के लिए। ढूँढने के लिए हम लोग सिविल में भी बहुत गए थे, ये हमारे साथ बहुत मदद की इन्होंने, हमारे मिले कुछ उन्हें।
डोडा में रहने वाले मान सिंह का दामाद कृष्णपाल और परिवार के कई सदस्य उन्हें खोजने में निकल पड़े। 12 अगस्त 2024 की शाम से खोजते खोजते दिन हफ्ते गुजर गए, मगर तलाश कम नहीं हुई। और फिर आया 20 सितंबर 2024 का दिन। तो सुनिए उस दिन क्या हुआ।
बीस सितंबर को मिल रहा है। इनकी ये ऊपर वाली हड्डी खोपड़ी वाली और नीचे ये दांत वाली नीचे वाली हड्डी अलग से और पीठ की हड्डी थोड़ी सी नीचे, ये टांगों का जोड़ जो होता है पीछे वाला, ये मिला सर।
लेकिन इससे भी मान सिंह के बारे में स्पष्ट रूप से पता नहीं चला और तड़पते हुए परिवार ने खोज जारी रखी। और फिर सब खोजने वालों की रूह तब कांप गई जब
सर अभी दफनाया हुआ था वहाँ, तो कपड़े जो कपड़े उनके मिले, शूज उनके मिले, जैकेट उनकी मिली, तो तब जाके हम सोच रहे थे कि उनको डेड बॉडी उनकी हो सकती है, ये हड्डियाँ उनकी हो सकती हैं।
तो चाहे जिस्म के पास मिली हड्डियां, कपड़े, बूट, जैकेट सब इस तरफ इशारा कर रहे थे कि मान सिंह अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन फिर भी दिल नहीं मान रहा था।
अब इसको टेस्ट दिया है, ये पुलिस को फ़ोन किया था, पुलिस वाले आए, बीडीसी वाले थे वो उधर से पांच लड़के, उन्होंने मिल गई उनको ये हड्डियाँ वड्डियाँ देखी उन्होंने, तो पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस मौके पे एस एच ओ बटोत से ये गए और बाकी उनके साथ भी लोग बहुत सारे गए थे, वो ऊपर से लाए उन्होंने। अब डीएनए टेस्ट होगा तो सर ये बताते हैं कि हम तभी बता सकते हैं कि उनकी डेड बॉडी है या तो और है। कपड़ों से लगता है कि हमारे भाई है, ये हमारे ही भाई होगा, उनकी कपड़े, उनकी डेड बॉडी होगी।
तो पुलिस ने वहां मिली हड्डियों को डीएनए टेस्ट के लिए लिया हुआ है, जिससे साफ होगा कि ये किसकी है। डीएनए की रिपोर्ट अभी आना बाकी है, लेकिन परिवार वैसे ही तड़प रहा है।